Hello friends, welcome to our channel Multirose Life. दोस्तों, स्वस्थ शरीर के लिए जितना जरूरी पोषक तत्वों से भरपूर भोजन होता है, उतना ही आवश्यक भरपूर नींद भी होती है। अच्छी नींद से दिमाग शांत और मन खुश रहता है। आंखों के नीचे काले घेरे नहीं पड़ते हैं, त्वचा की चमक बरकरार रहती है। इसलिए ही डॉक्टर भी हर इंसान को यही सलाह देते हैं कि सभी के लिए सात से आठ घंटे की नींद बेहद जरूरी है। लेकिन आजकल के भागदौड़ भरी जिंदगी में अनिद्रा यानी नींद न आना एक गंभीर समस्या बन गई है। आए दिन कोई ना कोई नींद न आने की बीमारी से ग्रस्त है, जिसके चलते साथियों कई बार ऐसा देखा जाता है कि काफी काम करने के, मेहनत करने के बाद भी, बिस्तर पर जाने के बाद भी कई घंटों तक नींद नहीं आती है और आधी आधी रात तक बिस्तर पर करवटें बदलते रहते हैं। वहीं अच्छी और गहरी नींद न आने की वजह से कई बार चिड़चिड़ापन महसूस होता है और अगली सुबह भी इसका नेगेटिव असर देखने को मिलता है, जिसका उपाय निकालते हुए बहुत से लोग नींद आने की दवाई का भी सहारा लेते हैं, जो कि शरीर के लिए बहुत हानिकारक होती है। लंबे समय तक इन दवाइयों का सेवन करने की वजह से कई तरह की बीमारियों का भी खतरा होने का डर रहता है। इसलिए ऐसे में अगर आपको भी रात में ठीक से नींद नहीं आती है तो आपको नींद की गोलियां खाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में उन घरेलू गजब के उपायों के बारे में बताएंगे जिसके बाद आपकी ये समस्या खत्म हो जाएगी और आपको लेटते ही मिनटों में नींद आ जाएगी। इन उपायों की सबसे अच्छी बात यह है कि इससे आपकी बॉडी पर किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा, बल्कि नींद न आने की ये समस्या आपको कभी भी नहीं होगी। तो चलिए अब आपको बताते हैं नींद न आने की समस्या से छुटकारा दिलाने वाले घरेलू उपायों के बारे में। पहला है सिर की मालिश करें। दोस्तों, सिर की मालिश नींद लाने का एक कारगर उपाय है, क्योंकि सिर की मालिश करने से काफी आराम मिलता है। सिर दर्द तो दूर होता ही है, साथ में हल्का हल्का भी महसूस होता है। तनाव से निजात मिलता है, टेंशन से राहत मिलती है, जिससे आसानी से नींद आना शुरू हो जाती है। इसलिए अगर आप भी नींद न आने की समस्या से परेशान हैं तो आप भी सोने से पहले अपने सिर की मालिश जरूर करें। इसके लिए आपको सोने से पहले गुनगुने तेल से सिर की मालिश करनी होगी। मालिश आपको हल्के हाथों से पूरे सिर में करनी होगी, यहाँ तक कि गर्दन, माथे के आसपास भी हल्के हल्के हाथों से दबाना होगा और मालिश करनी होगी। ऐसा करने से आपको कुछ ही देर में नींद आ जाएगी। बस यहाँ आप तेल कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप रोजाना यूज करते हो, इससे आपको फायदा ही होगा। दूसरा, दूध का करें सेवन। रात को सोने से पहले हल्का गर्म दूध पीना नींद आने का आसान उपाय है, क्योंकि हल्के गर्म दूध में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो नींद को उत्तेजित करते हैं। यही कारण है कि एक्सपर्ट भी सोने से पहले अच्छी नींद के लिए दूध पीने की सलाह देते हैं। इसलिए अगर आप भी नींद न आने की समस्या से जूझ रहे हैं तो रोज रात को सोने से पहले एक गिलास हल्का गर्म दूध पीने की आदत जरूर डालें। ऐसा करने से आपको बहुत राहत मिलेगी। तीसरा, बिस्तर पर ना करें इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का इस्तेमाल। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि बहुत से लोग जब सोने जा रहे होते हैं तो भी वो मोबाइल, लैपटॉप या टीवी में लगे रहते हैं, जिसकी वजह से नींद न आने की समस्या शुरू हो जाती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का ज्यादा इस्तेमाल करने से उसकी रोशनी सीधे आंखों पर पड़ती है, जिसकी वजह से आंखों में दर्द, सिर दर्द होना शुरू हो जाता है और रातों रातों को जागे रहना, जिसकी वजह से हमारी नींद पर गहरा असर पड़ता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आप सोने जा रहे हैं तो कम से कम एक घंटा पहले ही अपने से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को दूर कर लीजिए, ताकि आपको नींद अच्छे से आ सके। चौथा, रात को खाएं कम। रात का खाना आपकी नींद पर भी गहरा असर डालता है, क्योंकि जब आप सोने से पहले रात को हैवी और ज्यादा मसाले वाले खाना खाते हैं और खाकर ही सो जाते हैं तो आपके शरीर में कई परेशानियां शुरू हो जाती हैं, जो आपकी नींद पर भी असर डालती हैं। इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप सोने जा रहे हैं तो कोशिश करें कि खाना आप सोने से एक दो घंटे पहले ही खा लें और रात का खाना हमेशा ही हल्का रखें और खाने के बाद आधा घंटा वॉक जरूर करें, उसके बाद ही सोने जाएं तो आपको तुरंत नींद आ जाएगी और आपको कोई परेशानी भी नहीं होगी। पांचवा, पैरों के तलवों की करें बादाम तेल से मालिश। अगर आप रात को सोने से पहले अपने पैरों के तलवों की हल्के गर्म बादाम तेल से मालिश करेंगे तो भी आपको बहुत सुकून मिलेगा, क्योंकि बादाम के तेल से तलवों की मालिश करने से शरीर में रक्त संचार बेहतर होता है और थकान दूर होती है। इतना ही नहीं, ये हमारे दिमाग को शांत और स्थिर करता है, साथ ही अच्छी नींद के लिए प्रोत्साहित भी करता है। इसलिए आप भी नींद न आने से परेशान हैं तो आप भी रात को सोने से पहले बादाम के तेल से तलवों की मालिश जरूर करें, आपको भी बहुत राहत मिलेगी। तो दोस्तों, आज हमने आपको नींद आने के गजब उपायों के बारे में बताया कि आप किस तरह से इन घरेलू उपायों का इस्तेमाल करके नींद न आने की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल MultiRoseLife को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।